हेलो नमस्कार दोस्तों, studypoint 9 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कुछ नशा तिरंगे की आन का, कुछ नशा मातृभूमि की शान का, हम ले रहेंगे हर जगह ये तिरंगा, ये नशा हिंदुस्तान की शान का। देखिए दोस्तों, आज है गणतंत्र दिवस और गणतंत्र दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं हैं। आपका दिन शुभ हो। देखिए सेशन की शुरुआत करते हैं। इस सेशन के अंदर हम current affairs के टॉप जो टेन क्वेश्चन है उनको तो लेंगे ही, लेकिन उसके साथ साथ आपके लिए मैं बेहतरीन static gk का पोर्शन लेकर आया हूं, जिसके अंदर हम टॉप टेन क्वेश्चन जो एग्जाम की दृष्टि से वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं वो मैं लेकर आया हूं। और उसके बाद हम करेंगे रिवीजन, जो लास्ट class का मतलब कल जो हमारी current affairs की class हुई थी उसका हम करेंगे रिवीजन। उसके बाद जो मैंने कल क्वेश्चन ऑफ the day के रूप में दिया था उसका करेंगे आंसर, और आज के लिए मैं आपको क्वेश्चन दूंगा, ठीक है ना। अब शुरुआत करते हैं बिना देरी किए सेशन की। जल्दी से जल्दी हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही उसके पास में दिया हुआ है बेल आइकन, उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, ठीक है ना। और पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है studypoint 9 से, जिसका लिंक इस वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर पिन किया हुआ है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि हाल ही में किस किसे भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। मतलब यहाँ पे भारत रत्न की पुरस्कार की घोषणा की बात करें तो देखिए जो लास्ट बार दिया गया था वो दिया गया 2019 के अंदर। कब दिया गया? 2019 के अंदर लास्ट बार दिया गया था। और कितने व्यक्तियों को दिया गया है तो वो दिया गया था तीन व्यक्तियों को, ठीक है ना। तीन व्यक्ति कौन कौन थे, तो एक तो थे कौन, एक थे हमारे प्रणब मुखर्जी, प्रणब मुखर्जी, ठीक है ना। और दूसरे कौन थे, दूसरे थे भूपेन हजारिका। कौन थे? भूपेन हजारिका। और तीसरे कौन थे, तीसरे कौन थे? नानाजी देशमुख। तीसरे कौन थे? नानाजी देशमुख, ठीक है ना। ये तीनों को दिया गया था कब? 2019 के अंदर भारत रत्न। देखिए प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को। और अब की बार 2024 की घोषणा हो चुकी है, तो 2024 के अंदर दिया जाएगा कर्पूरी ठाकुर को, कर्पूरी ठाकुर को। और ये कहाँ के निवासी हैं? तो ये हैं बिहार के निवासी, बिहार की राजनीति के अंदर रहने वाले। ये दो बार मुख्यमंत्री और एक बार उप मुख्यमंत्री रहने वाले, जो ये राजनीति से स-, राजनीति से है। और कर्पूरी ठाकुर, ठीक है ना, भारत रत्न पुरस्कार कर्पूरी ठाकुर हो जाएंगे, ठीक है ना। पु-, देखिए ऑप्शन नंबर बी के अंदर दिया हुआ है पुष्पा भारती, तो इनको दिया गया है व्यास सम्मान। कौन सा सम्मान? व्यास सम्मान दिया गया है पुष्पा भारती को, ठीक है। बी आर कंबोज, इसको दिया गया है एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किसे? बी आर कंबोज को। रंजन गोगोई, रंजन गोगोई को कौन सा अवार्ड दिया गया है? ठीक है, जल्दी से बताओ रंजन गोगोई को कौन सा अवार्ड दिया गया है। अभी मैंने दो तीन दिन पहले पढ़ाया था रंजन गोगोई को, कमेंट करके बताइए आप।
देखिए, जनवरी 2024 में सरकार ने स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक, राजनीतिक और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को 49वें भारत रत्न मरणोपरांत पुरस्कार देने की घोषणा की है। मतलब अभी तक देश के गणतंत्र होने के बाद जो पुरस्कार हैं वो उनपचासवां पुरस्कार है, ठीक है ना। कर्पूरी ठाकुर मरणोपरांत ये पुरस्कार पाने वाले सत्रहवें व्यक्ति हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौपन में भारत रत्न भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है, ठीक है ना। और ये विज्ञान, कला, साहित्य, सर्वोच्च स्तर की सार्वजनिक सेवा की मान्यता जैसे विभिन्न क्षेत्रों में राष्ट्र की असाधारण सेवा के लिए ये प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौपन को भारत के पूर्व राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी, ठीक है ना। जनवरी उन्नीस सौ चौपन में घोषित मूल कानून में इस पुरस्कार को मरणोपरांत प्रदान करने की अवधारणा नहीं थी, लेकिन बाद में उन्नीस सौ छियासठ के अंदर ये बदल दिया गया और सबसे पहले प्रथम भारत रत्न पाने वाले डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण और डॉक्टर सीवी रमन और चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, जिनको तीनों को उन्नीस सौ चौपन में भारत रत्न पुरस्कार से नवाजा गया, ठीक है। सचिन तेंदुलकर पहले खिलाड़ी हैं जो सबसे कम उम्र में भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, हाल ही में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? दूसरे भारतीय की बात करें हम तो वो बन चुके हैं मान सिंह। कौन बन चुके हैं? मान सिंह। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मान सिंह भारत के, भारत के मान सिंह हांगकांग में एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है ना। और ये दूसरे हैं, ये प्रथम है वो है गोपी, जो गोपी थोनाकल, ठीक है ना। देखिए 2017 के अंदर गोपी थोनाकल ने प्रथम एशियाई मैराथन चैंपियनशिप के अंदर पहले वो भारतीय बने हैं जिन्होंने खिताब जीता है, ठीक है। और दूसरे स्वर्ण पदक जीतने वाले हो जाएँगे मान सिंह, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की शुरुआत कब की गई? सूर्योदय योजना की शुरुआत की गई है कब? 22 जनवरी को। कब की गई है? 22 जनवरी को सूर्योदय सूर्योदय योजना किसके द्वारा? प्रधानमंत्री के द्वारा प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना की शुरुआत की गई है 22 जनवरी 2024 को। भारत के एक करोड़ घरों में सौर ऊर्जा से बिजली पहुँचाने के मामले में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा 22 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना को लॉन्च किया है। इस योजना के अंतर्गत भारत के एक करोड़ घर के छतों पर सोलर पैनल लगाए जाएँगे और उन घरों में सौर ऊर्जा से बिजली उत्पन्न होगी।
2019 के अंदर रूफटॉप योजना के द्वारा सरकार ने सौर ऊर्जा के मामले में 40 गीगावाट विद्युत ऊर्जा घरों तक पहुंचाने का लक्ष्य लिया था, लेकिन कोविड के कारण ये पूरा नहीं कर पाए। और इस योजना के अंदर केंद्र सरकार का 40 प्रतिशत और जो राज्य सरकार का 60 प्रतिशत हिस्सेदारी रहने वाली है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, संस्थागत श्रेणी में श्रेणी हेतु सुभाष चंद्र बोस बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार 2024 निम्न में से किसे प्रदान किया गया? तो ये किया गया है ऑप्शन नंबर सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साठ पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल को। किसे? सिक्सटी पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार संस्थागत श्रेणी के अंदर दिया गया है, ठीक है। और ये पुरस्कार केंद्र सरकार द्वारा आपदा प्रबंध के उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है। इस हॉस्पिटल की स्थापना 1942 के अंदर हुई थी। भारतीय सशस्त्र बलों का एकमात्र हवाई चिकित्सा प्रतिष्ठान भी है। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत में सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य कौन सा बन चुका है? भारत में सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य कौन सा बन चुका है? तो वो बन चुका है उत्तर प्रदेश। कौन सा? उत्तर प्रदेश। सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य उत्तर प्रदेश बन चुका है। तो हम तीन की बात करें, देखिए तीन कौन कौन से? गुजरात, ओडिशा, तमिलनाडु, उसके बाद उत्तर प्रदेश। एक नंबर पे गुजरात है, दो नंबर पे उड़ीसा ओडिशा है, तीन नंबर पे तमिलनाडु और चार नंबर पे हो जाएंगे कौन? उत्तर प्रदेश, ठीक है। गुजरात सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है। ये आपको वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छः, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा जल्लीकट्टू अखाड़े का उद्घाटन किया गया? जल्लीकट्टू अखाड़ा, जल्लीकट्टू अखाड़ा, जल्लीकट्टू पहले तो बात करें तो कहाँ का तैयार है? तो ये है तमिलनाडु का। तो इसका सही आंसर भी क्या हो जाएगा? तमिलनाडु हो जाएगा, ठीक है ना। तो जल्लीकट्टू अखाड़ा कहाँ पे? तमिलनाडु के अंदर उद्घाटन किया गया है उनके मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के द्वारा। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन। उन और उनके पिताजी एम करुणानिधि के नाम पर एक भव्य जल्लीकट्टू अखाड़ा स्टेडियम बनाया गया है। जल्लीकट्टू क्या है? तो बैलों पर काबू पाने वाला पारंपरिक खेल है और ये उत्सव तमिलनाडु की संस्कृति का प्रतीक है। जल्लीकट्टू को एरुथा जेवुथल के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर बैलों को गले लगाना इसका अर्थ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, आईसीसी ने 2023 के लिए T twenty player of the year, T twenty player of the year किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है सूर्य कुमार यादव को। किसे चुना गया है? सूर्य कुमार यादव को चुना गया है T twenty player of the year 2023 के अंदर, ठीक है ना। सूर्य कुमार को लगातार दूसरी बार ये पुरस्कार मिला है। सूर्य लगातार दो बार T twenty player of the year बनने वाले पहले खिलाड़ी हैं। महिलाओं के अंदर ये पुरस्कार वेस्ट इंडीज की हेली मैथ्यू को दिया गया, ठीक है ना। हेली मैथ्यू के द्वारा जीत लिया गया है महिलाओं के अंदर, और पुरुष के अंदर सूर्य कुमार यादव, ठीक है ना।
अगला देखिए आईसीसी पुरुष one day team of the year. देखिए यहाँ पे है one day team of the year और इससे पहले जो सात नंबर क्वेश्चन है वो है T twenty player of the year. T twenty player of the year Surya Kumar Yadav और वनडे टीम के अंदर कौन? रोहित शर्मा। वनडे के अंदर रोहित शर्मा के द्वारा जीत लिया गया है, ठीक है ना। देखिए आईसीसी की स्थापना 1909, वर्तमान में अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले, मुख्यालय है दुबई के अंदर, यूएई के अंदर, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर नौ, राष्ट्रीय मतदाता दिवस और राष्ट्रीय पर्यटक दिवस दोनों ही कब मनाए जाते हैं? दोनों ही 25 जनवरी को मनाए जाते हैं। कब? हमारी जो रिपब्लिक डे है उससे एक दिन पहले 25 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस। कब? कल मनाया गया, ठीक है ना। तो नेशनल वोटर्स डे कब? तो 25 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है ना। देखिए दोनों के बारे में मैं लेकर आया हूँ 25 जनवरी 2024 राष्ट्रीय मतदाता दिवस। थीम क्या है? Nothing like voting, I vote for sure. ये वेरी इंपॉर्टेंट बन जाती है, ठीक है ना। आपको जो मैं वेरी इंपॉर्टेंट बताता हूँ इसके आप टिक कर लेना, गारंटी के साथ बोलता हूँ ये क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है ना। 25 जनवरी को तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया। अब देखिए दूसरा है राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, 25 जनवरी 2024 को मनाया जाता है और इसका मुख्य उद्देश्य है भारतीय संस्कृति और पर्यटन स्थलों को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस, आज का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में इंटरनेशनल एजुकेशन डे, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस का मनाया जाता है, तो ये मनाया गया है 24 जनवरी, 24 जनवरी को। कब? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 24 जनवरी को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। यूएन महासभा यूएनजीए के अनुसार शिक्षा को बढ़ावा देने व शांति और विकास के महत्व को, शिक्षा के महत्व को समझने के लिए 24 जनवरी 2019 को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की घोषणा की है। इस साल 24 जनवरी 2024 को छठा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया है, ठीक है। थीम क्या है? शांति के लिए सीखने की जरूरत है, ठीक है। ये तो हो गए हमारे top ten question current affairs के। अब देखिए static gk, देखिए भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला श्रीमती इंदिरा गांधी, एक भारतीय राज्य की पहली महिला राज्यपाल यूपी की श्रीमती सरोजनी नायडू, एक भारतीय राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी, देश की पहली केंद्रीय मंत्री श्रीमती राजकुमारी अमृत कौर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट, उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश नियुक्त होने वाली पहली महिला लीला सेठ, सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश नियुक्त होने वाली पहली महिला न्यायाधीश एम फातिमा बीबी, लोकसभा के अंदर अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला श्रीमती मीरा कुमार। मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला सुष्मिता सेन। चलो आप कमेंट करके बताओ मिस यूनिवर्स खिताब भारत की कितनी महिलाओं को मिल चुका है। अगला है मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला रीता फारिया, ठीक है ना। अब देखिए जो हमने कल 24 तारीख को current affairs पढ़ा है उसका एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। 24 तारीख का एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं 24 तारीख का। अयोध्या राम मंदिर की वास्तुकला किस शैली के अंदर है? नागर शैली के अंदर। अयोध्या राम मंदिर में वास्तुकार का नाम चंद्रकांत सोमपुरा और आशीष सोमपुरा। अयोध्या राम मंदिर का निर्माण कार्य किस कंपनी को सौंपा है? Larsen and Toubro. हाल ही में U N C N I I U C N ने पहली बार रेड लिस्ट की एक सुरक्षित श्रेणी में शामिल किया है हिमालयन वुल्फ को। हाल ही में W H O W H O से मलेरिया मुक्त प्रमाण प्राप्त करने वाला तीसरा अफ्रीकी देश केप वर्ड, कौन सा हो जाएगा? Cape Verde. फोर्ब्स की रिपोर्ट के अनुसार स्वर्ण भंडार के मामले में भारत को कौन सा स्थान मिला है? नोवा। हाल ही में त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय की स्थापना दिवस 21 जनवरी। हाल ही में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को कहाँ पे, मनोहर लाल खट्टर ने कहाँ पे साइंस सिटी को विकसित किया है? फरीदाबाद के अंदर। हाल ही में मिशन एक्स थ्री किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? स्पेस एक्स के द्वारा। एप्पल को पछाड़ कर जनवरी 2024 में दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी वो बन गई है माइक्रोसॉफ्ट। अब जो मैंने कल आपको क्वेश्चन ऑफ द डे के रूप में दिया था उसका सही आंसर क्या होगा? देखिए चंद्रमा की धरती पर उतरने वाला पहला दुनिया उतरने वाला दुनिया का पांचवा देश, तो देखिए वो हो गया है जापान। पहला अमेरिका, दूसरा रशिया, तीसरा भारत, चौथा चाइना, पांचवा जापान, ठीक है। आगे देखिए जाति आधारित जनगणना कराने वाला भारत का दूसरा राज्य कौन सा हो जाएगा? आप कमेंट करके बताइए, पहला राज्य कौन सा, दूसरा राज्य कौन सा, ठीक है ना। और मैंने कल बताया है आपको राजस्थान का स्थान कौन सा है, ये भी आपको बताना है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स के अंदर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नए जोश नए जुनून के साथ।